यहाँ पर आप चाहें तो कहानी सुने या फिर आप छोटे बच्चों की Reading practice भी करा सकते हैं। कई बार छोटे बच्चे हिंदी की रीडिंग में कुशल नहीं होते तो उन्हें हिंदी रीडिंग के अभ्यास की ज़रूरत होती है और वो इससे बचने बचते हैं। तो यहाँ से आप छोटे बच्चों की Hindi reading practice भी करा सकते हैं। दांत का दर्द। जंगल के सब जानवर परेशान थे। जड़ी बूटी और अंग्रेजी दवाई खिलाने के बाद भी शेर के दांतों का दर्द ठीक नहीं हो रहा था। चंपू बंदर शहर जाकर किसी डॉक्टर को लाने को भी तैयार था, पर मौजीराम हाथी ने समझाया, ऐसी बात तो करो नहीं, शेर का इलाज करने वाला कौन डॉक्टर आने की हिम्मत करेगा? किसे अपनी जान गंवानी है? छमको लोमड़ी ने तो मोती कुत्ते से यहाँ तक कहा, हमारे जंगल के राजा दर्द से इस तरह तड़प रहे हैं और हम सब तमाशा देख रहे हैं। शहर जाकर अपने मालिक से कहो कि वह कंप्यूटर पर इंटरनेट से ऐसी दवा तलाशे जो हमारे राजा को दर्द से छुटकारा दिलाए। मोती ने हैरानी जताई, अरे छमको, तुझे बड़ी जानकारी है, तू तो कंप्यूटर के बारे में भी जानती है। इधर शेर दर्द से बुरी तरह तड़प रहा था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या करे। आखिर घबराकर सबसे दूर एक घने पेड़ के नीचे जाकर लेट गया। ठंडी हवा चल रही थी। शेर पर बेहोशी सी छा गई। उसका मुंह खुला हुआ था। पेड़ पर बैठी नन्ही चिड़ियों ने शेर को तड़पते देखा। वह नींद में भी दर्द से कराह रहा था। दो नन्ही चिड़िया चुपके से फुदकती हुई आई और शेर के खुले मुंह में घुस गई। उन्होंने देखा कि शेर के दांतों और मसूड़ों में ढेर सारे कीड़े थे। चिड़ियों ने अपनी चोंच से उन कीड़ों को निकालना शुरू किया। सारे कीड़े जब निकल गए तो शेर को आराम मिला। इससे पहले कि शेर अपना जबड़ा बंद करता, चिड़िया फुदक कर शेर के मुंह में से बाहर आ गई। शेर गहरी नींद में सो गया। कुछ देर बाद जब शेर उठा तो उसे आश्चर्य हुआ, उसका दर्द कैसे गायब हो गया। शेर खुशी से दहाड़ने लगा। चिड़िया कांप गई। शेर फिर हुंकारा, किसने मेरा दर्द ठीक किया? मैं उसे इनाम देना चाहता हूँ। डरती हुई दोनों नन्ही चिड़िया आई। एक ने बताया, राजा साहब, आपके दांतों में ढेर सारे कीड़े थे जो आपको काट रहे थे और आप परेशान थे। दूसरी चिड़िया बोली, लगता है आप खाने के बाद दांतों की सफाई नहीं करते। यह सुनते ही शेर गुस्से में आ गया।
एक छोटी चिड़िया उसे उसकी भूल याद दिला रही थी। फिर उसने अपने को संभाला और बोला, हाँ यह सच है, अब मैं हमेशा खाने के बाद दांतों की सफाई ज़रूर करूँगा। इससे आपको क्या शिक्षा मिलती है आप कमेंट में बताइए। और बच्चों यहाँ पर शब्दार्थ हैं, आप कुछ क्वेश्चन के आंसर भी बताइए। चंपू बंदर शहर क्यों जाना चाहता था, आप इसका आंसर कमेंट करके बताइए। हाथी ने चंपू बंदर को क्या समझाया, यह भी आप कमेंट करके बताइए। और कमेंट में बताइए कि शेर के दांत का दर्द कैसे ठीक हुआ, फिर आप इसका आंसर भी कमेंट में बताइए। जंगल के जानवर क्यों परेशान थे। और अगर आपको रीडिंग से संबंधित इसी तरह की और भी वीडियोस इसी चैनल पर देखनी है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर इस तरह की Reading practice के लिए या फिर कहानी सुनने के लिए और भी वीडियोस इस तरह की अच्छी अच्छी कहानियों की लगातार दी जाएंगी। Thank you.